निम्स यूनिवर्सिटी के एम डी डॉक्टर शोभा तोमर ने ओडिसी कार्यक्रम में अपनी जीवन यात्रा को युवाओं के सामने रखा। उन्होंने बताया कि उनके भी जीवन की शुरुआत एक मध्यम वर्गीय परिवार से हुई थी। हम आपको बता दें कि डॉक्टर शोभा तोमर प्रख्यात स्त्री रोग विशेषज्ञ के तौर पर जानी जाती हैं।
Today I am very much honored you have provided me this stage.
इस अवसर पर उन्होंने अपनी जीवन यात्रा के बारे में बताते हुए कहा कि उन्होंने भी संघर्ष किया है और मध्यम वर्गीय परिवार का जो सपना होता है, उनके जीवन में जो दुश्वारियां होती हैं, संघर्ष होता है, उन सब कुछ को उन्होंने भी जिया है।
Good afternoon to all. Today I am very much honored you have provided me this stage.
उन्होंने बताया कि निष्ठा और समर्पण के बल पर उन्होंने मेडिकल की तैयारी की और तय वक्त में उसे पूरा किया। मेडिकल की पढ़ाई में उन्होंने बताया कि कभी रटी रटाई पढ़ाई काम नहीं आती, बल्कि सोच समझकर पढ़ाई करनी पड़ती है।
Good afternoon to all. Today I am very much honored you have provided me this stage.
इसी सोच और समर्पण के साथ निम्स की शुरुआत की गई। उन्होंने बताया कि जब हम लोगों ने दो जुलाई दो हज़ार को निम्स की शुरुआत की तो जिस जगह पर आज निम्स यूनिवर्सिटी खड़ी है वो जमीन पूरी तरह बंजर और उबड़-खाबड़ थी, लेकिन मेहनत और ईमानदारी के साथ कारवां आगे बढ़ता गया और मंजिलें पास आती चली गई।
Good afternoon to all. Today I am very much honored you have provided me this stage. Good afternoon to all. Today I am very much honored you have provided me this stage. Good afternoon to all. Today I am very much honored you have provided me this stage. जब मैं गवर्नमेंट जॉब में थी तो मुझे एक साल के लिए लंदन जाने का भी डेपुटेशन मिला। लंदन से मैंने किंग्स कॉलेज लंदन में, वहाँ भी किंग्स कॉलेज था ही, तो मेरे को आई वी एफ में एडमिशन मिल गया, जिसको कि आप आजकल टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं। जब मैंने वहाँ एडमिशन लिया तो मैंने देखा कि अगर सौ पेशेंट जिनके बच्चे नहीं होते हैं तो उसमें तैंतीस परसेंट में मेनली लड़कियों लेडीज में खराबी रहती है, तैंतीस परसेंट में प्योर जेंट्स में रहती है और तैंतीस परसेंट में मेल और फीमेल में रहती है। वहाँ भी मेरी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई कि जितने भी पाकी पाकी कहते थे ये इंडियंस को, पाकिस्तान को और जो बाकी थे उनको इतनी ज़्यादा वो नहीं देते थे ब्रिटिशर्स, लेकिन सबके सब पेशेंट मेरे पास इतनी भीड़ लग गई थी, मैं वहाँ भी बड़ी खुश थी। जब मैं वहाँ से लौट कर एक साल बाद इंडिया I तो मैंने सोचा मैंने ये आई वी एफ का देख तो लिया है, लेकिन मैं करूँगी क्या वहाँ पे, तो मेरे पास ये सोनोग्राफी की मशीन ही नहीं है। उस समय इंडिया में आई वी एफ इतना प्रचलित नहीं था, केवल बॉम्बे में डॉक्टर हिंदुजा करती थी और वो मेडिसिन भी वहाँ से फ्रांस से आती थी, इटली से आती थी। खैर मैं सोनोग्राफी मशीन लेकर आई।